अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, फिर से welcome करता हूं अपने चैनल Ali youtuber में। आज का टॉपिक होने लगा है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि आज के टॉपिक में मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं ऐसा ट्रिक जिसको इस्तेमाल करने के बाद आप भी ले आएंगे अपनी पुरानी वीडियोस पर व्यूज़। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं अपने वीडियो पर I button को। आपने अक्सर बड़े यूट्यूबर्स को देखा होगा, वो इशारा करते हैं कि आप I button पर करें क्लिक। जब आप I button पर क्लिक करते हैं तो आप चले जाते हैं उनकी पुरानी वीडियोज़ पर। ये वो ट्रिक है जो अपनी पुरानी वीडियोज़ पर भी ले आते हैं वो व्यूज़। तो आप भी ला सकते हैं अपनी पुरानी वीडियोस पर व्यूज़। बस आपने सिंपली करना इतना है कि ये वीडियो को करना है लास्ट तक वॉच। ये वीडियो लास्ट तक वॉच करने के बाद आप भी कर पाएंगे अपनी वीडियोस पर I button को क्रिएट। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले मैं चाहता हूं अगर आप हैं मेरे चैनल पर न्यू तो नीचे दिए हुए subscribe button को कर दें प्रेस, साथ ही बेल आइकन को भी कर दें ऑन, ताकि यूट्यूब की जो भी न्यू अपडेट्स है सबसे पहले पहुंच सके आपके पास। आप उस पर इंप्लीमेंट करके अपने चैनल को कर सकें ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं आ गया हूँ अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। मोबाइल की स्क्रीन पर आने के बाद आपने यहाँ से ओपन कर लेना है गूगल क्रोम को। गूगल क्रोम को ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे सर्च कर लेना है वाई टी स्टूडियो को। याद रहे, अगर आपके मोबाइल पे वाई टी स्टूडियो पहले से इंस्टॉल है तो आप उसे अनइंस्टॉल कर दें, क्योंकि आपने अपनी वाई टी स्टूडियो पर नहीं जाना, आपने जाना है चैनल की सेटिंग पर। अगर आपकी वाई टी स्टूडियो इंस्टॉल है तो आप बार बार अपनी वाई टी स्टूडियो पर ही जाते रहेंगे। ये लिखने से पहले आप अपनी वाई टी स्टूडियो को कर दें अनइंस्टॉल, नहीं तो बार बार आप अपनी वाई टी स्टूडियो पर ही जाते रहेंगे। ये यहाँ पर वाई टी स्टूडियो लिखने के बाद आपने कर लेना है सर्च। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पे आपने सबसे पहले लिंक पर कर लेना है क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको थ्री डॉट्स नजर आ रहे हैं, आपने करना है यहाँ पर क्लिक और यहाँ पे आपने कर देना है डेस्कटॉप साइट पर क्लिक। यहाँ पर क्लिक करने का फ़ायदा यही है कि आप यहाँ पर अपने चैनल को easily zoom in zoom out करके देख सकते हैं। जिस तरह आप कंप्यूटर में नहीं देख सकते, इसी तरह आप यहाँ पर भी अपने देख सकते हैं चैनल को। तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। आपको अगर मैं जूम इन करके दिखाऊं, यहाँ पर ऑप्शन नज़र आ रहा है वीडियोस का, आपने करना है इस पर सिंपली क्लिक। क्लिक करने के बाद आपकी अपनी वीडियोस आपके सामने शो हो जाएंगी। आपने जिस पर भी अपना I button लगाना है आपने उस पर करना है सिंपली क्लिक। मैं लगाना चाहता हूँ ये दूसरी वीडियो के ऊपर, तो यहाँ पर मैं करूँगा क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखें आपको पेंसिल का ऑप्शन नज़र आ रहा है, आपने सिंपली इस पर करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद मैं जूम आउट इसे थोड़ा सा करता हूँ, आपको दिखाता हूँ इसका इंटरफेस। आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा उसे क्लिक करने के बाद। यहाँ पर मैं अगर जूम इन करता हूँ, यहाँ पर देखें आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है कार्ड्स का, आपने सिंपली करना है कार्ड्स पर क्लिक। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखें आपको कुछ इस तरह का, मैं जूम आउट करता हूँ, ये देखें आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। ये रहा कर्सर, जिसको आप आगे पीछे मूव करके अपनी वीडियो को देख सकते हैं कि आपने अपनी वीडियो में I button को लगाना कहाँ पर है। ये आपको हेल्पफुल करता है इसमें। और मैं अगर आपको जूम करके दिखाऊं, यहाँ पर देखें I button के आगे आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है प्लस का।
तो आपने सिंपली इस पे कर देना है प्लस पे क्लिक। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शन नज़र आ रहे होंगे। आपने अगर प्लेलिस्ट लगानी है तो प्लेलिस्ट लगा सकते हैं, चैनल लगाना है चैनल लगा सकते हैं। मैंने तो वीडियो लगानी है, मैं वीडियो पर करूँगा सिंपली क्लिक। क्लिक करने के बाद आप चले जाएंगे अपनी वीडियोस पर, जो आपने अपनी वीडियो रिसेंटली बनाई हुई है, तो आप उस पर सिंपली कर देंगे क्लिक। यहाँ पर मैंने एक ही बनाई हुई है अभी, ये देखें, मैं अगर आपको जूम करके दिखाना चाहूँ तो ये देखें, यहाँ पर आपको I button नज़र आ रहा होगा ब्लू कलर में। ये मेरा लग चुका है अब I button मेरी वीडियो के ऊपर।
अब सिंपल मैं अपनी वीडियो को कर रहा हूँ प्ले। मेरा कर्सर जो ही I button के ऊपर आएगा, मेरा I button मेरी वीडियो के ऊपर शो हो जाएगा, देखिएगा अभी। और ये मेरा I button पे ऊपर आ गया है मेरा कर्सर। कर्सर पे आने के बाद देखें I button पे मेरा हो गया शो। तो आप भी इस तरह सिंपल लगा सकते हैं अपनी वीडियो के ऊपर I button को। अब यहाँ पे मैं आपको इसका स्टेप बताता हूँ। यहाँ पे देखें, यहाँ पे इसने ऑप्शन दिया हुआ डिलीट के, आप अपने I button लगे हुए को डिलीट भी कर सकते हैं। अब मैं अब जूम आउट करके आपको दिखाना चाहता हूँ कि आपने इसको करने के बाद आपने सिंपली करना इतना ही है। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है सेव का, आपने सिंपली यहाँ पर क्लिक करके इसको कर देना है सेव। सेव करने के बाद ये आपका I button हो गया है सेव। अब आपका वीडियो जो भी प्ले करेगा तो ये I button उसको हो जाएगा शो। यही सिंपल स्टेप थे जिनको फॉलो करने के बाद आप भी ले सकेंगे अपनी पुरानी वीडियो से व्यूज़। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कर सकते हैं कमेंट, कोशिश करूंगा आपके कमेंट का दे सकूं आंसर।
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो लगी होगी आपको इन्फॉर्मेटिव। अगर आपको लगी है इन्फॉर्मेटिव तो नीचे दिए हुए subscribe button को कर दें प्रेस, साथ ही बेल आइकन को भी कर दें ऑन, ताकि जो भी यूट्यूब की न्यू अपडेट्स हैं सबसे पहले पहुंच सके आपके पास। हंसते रहें, खेलते रहें, मुस्कुराते रहें और बने रहें Ali youtuber ke sath. अल्लाह हाफिज़।